अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। Welcome to Hina Bilal Canada vlogs. आज मैं आपको दिखाने जा रही हूँ कि कनाडा में आप दूध कैसे परचेज़ करते हैं और दूध को कैसे आप, जिस तरह हमारे पाकिस्तान में तो क्या होता था कि डब्बों के अंदर दूध होता था और हम लोग या फिर फ्रेश आता था बॉईल कर लेते थे एंड देगची में रख देते थे। तो इधर कनाडा में क्या होता है, कनाडा में मिलते हैं इस तरह के पाउचेस। ये होते हैं वन लीटर के पाउचेस और उसके साथ आपको ये मिल्क पिचर लेना पड़ता है। This is called milk pitcher और इसके अंदर जो है वो आप ये रखते हैं और फिर आप चाय बनाते हैं। और मैं आपको बताती हूँ रखते किस तरह हैं। आप लोग बोल रहे होंगे ये किस तरह रखते हैं, तो इसको आपने इस तरह डाला, ठीक है, एंड then आपने इसको टैप टैप किया ताकि ये अंदर तक चला जाए, ठीक है। अब ये चला गया। अब इसको आपने यहाँ पे सीज़र के साथ कट कर लिया एंड this one look, ये ओपन हो गया। और अब हम लोग इसको पोर करेंगे। ये मैंने पत्ती रख ली है चाय के लिए, चाय के लिए मैंने पत्ती रखी है और मैं पीती हूँ अदरक वाली चाय। तो अब हम लोग बनाते हैं चाय। ये इस तरीके से कनाडा में दूध मिलते हैं। पिक्चर के बगैर आप दूध नहीं रख सकते, आप थैली के इधर रखेंगे, खो एक दफ़ा खोल देंगे। ये लेना आपके लिए मस्ट है। और मैंने पैन में अपनी डाल दी है इलायची और अदरक, इलायची और अदरक डाल दी है मैंने पैन में। एंड अब मैंने स्टोव ऑन कर दी है। अब ये देखिए, ये मैंने स्टोव ऑन कर दिया है। अब ये बॉईल होगा और इसके अंदर मैं डाल दूंगी अपनी पत्ती, अपनी पत्ती और ये मैंने डाल दी पत्ती। अब ये बॉयल पे आएगा, नीचे ऑन है, इसमें इलेक्ट्रिक ओवन है ये। और इस तरीके से दूध ये स्टोर होता है। और मैं ये बग़ैर बॉयल हुए बग़ैर ही मैं ये डाल देती हूँ और मैं इकट्ठी चाय पीती हूँ, मैं इसी तरीके की चाय पीती हूँ। And now you can see कि अब मैं इस पिक्चर से डालूंगी आराम से ताकि दूध गिरे ना। फर्स्ट टाइम जब आप दूध डालती हैं, देखिए, वरना आप थैली से डालेंगे और फिर आप इसको स्टोर किस तरह करेंगे ये आपको नहीं पता। तो इस तरीके से इस मिल्क पिक्चर में कनाडा में आप स्टोर करते हैं और आप इसी तरीके से इसको रख देंगे फ्रिज में और ये बिल्कुल नहीं ख़राब होगा। ये आप वन मंथ तक यूज़ कर सकते हैं। मैं अब आपको इसी तरीके से रख के दिखाती हूँ।
ये देखिए, अब मैं आपको इसी तरीके से यहाँ पे रख के दिखाती हूँ और ये मैंने यहाँ पे रख दी है। एंड ये इस तरीके के पाउचेस में आते हैं। इसमें चार हैं, फोर लीटर्स होते हैं और फिर इसमें एक लीटर होता है। और उम्मीद है आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई हो। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक और शेयर करें और मेरे आने वाली वीडियोस को देखने के लिए channel Hina Bilal Canada vlogs को ज़रूर सब्सक्राइब करें। शुक्रिया एंड अल्लाह हाफिज़।